इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास Android TV है, चाहे वो MI की हो, Realme की हो या फिर OnePlus की हो, तो अगर आपने सेटअप बॉक्स अपने टीवी से सेटअप बॉक्स को कनेक्ट कर रखा है तो यहाँ पर आपको इस तरीके से टीवी ऑन करने के बाद प्लीज़ स्कैन चैनल लिखकर आ रहा होगा और आप कोई भी बटन दबा रहे होंगे तो जो आपके चैनल्स होते हैं वो नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो आप चैनल को देखना चाहते हैं, जो जो चैनल हैं टीवी के वो सारे आप चैनल देखना चाहते हैं, तो इसका मैं सोल्यूशन बताऊंगा, वीडियो ध्यान से देखते रहिए। देखिए, अगर आप यहाँ पर जो एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है स्क्रीन पे वो भी लाना चाहते हैं तो वो भी बताऊंगा। पहले मैं सेटअप बॉक्स के चैनल यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं वो बताऊंगा कैसे करते हैं। चलिए ध्यान से देखिए। आपके पास रिमोट, रिमोट होगा अपनी टीवी का, तो ये रिमोट, अ, ये रिमोट मेरे पास इस तरीके का है, तो इसमें एक मेन्यू बटन आपको दिख रहा है, मेन्यू बटन। तो आपके उसमें मेन्यू बटन शायद नहीं होगा, आपके उसमें होगा इनपुट बटन, ठीक है। तो मैं अपनी टीवी में मेन्यू बटन को दबाऊंगा, इस बटन को। तो जैसे ही मैं दबाऊंगा मेन्यू बटन को तो सोर्स का ऑप्शन यहां पर आ जाएगा। तो इस पे ओके करूंगा, रिमोट से सोर्स बटन पे ओके करूंगा तो ये लिस्ट आ जाएगी। तो हो सकता है आपने थ्री पिन लगाई हो, जो थ्री पिन होती है ना, कलर कलरफुल वाली थ्री पिन होती है, आपने हो सकता है वो लगाई हो। तो आपको यहां पर इसमें सेलेक्ट करना है ए टीवी में, ठीक है। तो अगर इससे आ जाते हैं चैनल तो ठीक है, नहीं तो वापस से मेन्यू पे जाइए और कंपोज, कंपोजिट पे क्लिक करें। तो अब ये देखेगा कि आते हैं कि नहीं। तो यहां पर मैं आपको एक बात बताऊंगा कि मैंने सेटअप बॉक्स लगाया नहीं है, तो इसलिए यहां पर नो सिग्नल लिखकर आ रहा है। अगर आपने सेटअप बॉक्स लगाया होता तो यहां पर आपके चैनल आ जाते, अगर आपका होगा तो आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन बहुत से लोग H D, H D M I cable की मदद से सेटअप बॉक्स कनेक्ट करते हैं। वो जो तीन कलर की रेड येलो वाइट वाली वायर आती थी उसकी मदद से अब वो कनेक्ट नहीं करते हैं। तो उन्हें यहाँ पर H D M I one या H D M I two पे करके सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो इस तरीके से उनका आ जाएगा। अगर वन से H D M I one से नहीं होता है तो टू में करें। इस तरीके से आपकी Problem Solved हो जाएगी। अब मैं बात करता हूं, अगर आप चाहते हैं कि जो टीवी में एप्लीकेशन होती है, यूट्यूब, हॉटस्टार, ये सब होते हैं, वो आ जाए, तो उसके लिए यहाँ पर देखिए होम बटन होगा आपकी टीवी, आपके रिमोट में, तो होम बटन दबा दें तो आप होम पे, टीवी के होम पे पहुंच जाएंगे और यहाँ पर आप वाईफाई कनेक्ट करके अपनी सारी एप्लीकेशंस और सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।